कैसे हैं आप सभी लोग? आ गए हम अपनी एक नई वीडियो लेकर present continuous tense की। जैसे कि हम अपना पहला पार्ट ख़त्म कर चुके हैं, अपना प्रेजेंट प्रेजेंट जैसे कि हम अपना पहला पार्ट ख़त्म कर चुके हैं प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की। और मैं उम्मीद यही करता हूँ कि आप सब लोग उसे सीख चुके होंगे, ठीक से, अच्छे से समझ चुके होंगे। तो आज हम अपना एक जो एक ईजी हमारा टेंस है प्रेजेंट टेंस का पार्ट कंटिन्यूस हम शुरू कर रहे हैं। इसे ध्यान से समझिएगा और अपनी लाइफ में यूज़ करना स्टार्ट कीजिएगा। इसकी पहचान कैसे होगी? इन वाक्यों के अंत में रहा है, रही है, रहा हूँ आदि शब्द आते हैं। जैसे कि मैं खेल रहा हूँ, मैं गा रहा हूँ, मैं सो रहा हूँ, ऐसे शब्द आते हैं। इनका स्ट्रक्चर, सेंटेंस स्ट्रक्चर मैं आपको अब बता रहा हूँ, इसे आप ध्यान से समझिएगा। For simple sentence subject is या एम या आर प्लस वर्ब और उसके साथ I N G लगेगा प्लस ऑब्जेक्ट। देखिए आपको यूज़ बता देता हूँ आगे पूरा डिटेल में। We use am with subject I, am के साथ हम एम को यूज़ करते हैं आई के साथ। जैसे आपको पता है I am doing this work, I am going to school, simple. Is जो है वो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ साथ यूज़ होगा, जैसे he, she, it and with the name of any person, place, thing, etc. We use are with plural subjects like we, you and they. इनके साथ हम यूज़ करेंगे आर को। एग्जाम्पल से समझाता हूँ, इसी में बेहतर से हम समझ पाएंगे। राम एक पत्र लिख रहा है, तो रहा है से हमें क्लियर इंडिकेशन मिल रहा है कि ये present continuous का है। तो सिंपल हमें ध्यान रखना है, राम सिंगुलर सब्जेक्ट हुआ, इज आएगा, राम इज लिखना writing, Ram is writing a letter. ये बहुत ही सिंपल चीज़ है, अगर आप इस सेंटेंस, इस टेंस को सीख जाएं तो अपनी लाइफ में आप आराम से सेंटेंस स्ट्रक्चर करके बोल सकते हैं। लड़कियां स्कूल जा रही है, द गर्ल्स मतलब प्लुरल हुआ, बहुत सारी लड़कियां, तो आर यूज होगा, the girls are going to school. बढ़ई एक कुर्सी बना रहा है, बढ़ई एक है carpenter, the carpenter is making a chair. वह मैदान में दौड़ रहा है, he is running in the field. लड़के फुटबॉल का मैच खेल रहे हैं, the boys are playing football match. मैं एक गाना गा रहा हूँ, I am singing a song. Simple, बहुत ही सिंपल है, बस आपको आपका वर्ब पता होना चाहिए कि वर्ब को english में क्या बोलते हैं और सब्जेक्ट का आपको पता होना चाहिए। इस हिसाब से आप आराम से कर पाएंगे। इसका नेगेटिव स्ट्रक्चर भी बहुत आसान रहेगा। Subject plus is are am जो हम जानते हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग यूज़ होगा, उसके बाद में हमने नोट यूज़ करना है, उसके बाद वर्ब के साथ I N G plus object. Negative में हम नोट का ही यूज़ करेंगे पर्टिकुलरली।
एग्जाम्पल देख लेते हैं। He is not reading various kind of books, मतलब वह विभिन्न प्रकार की किताबें नहीं पढ़ रहा है। यहाँ पे हमने किताबों के साथ विभिन्न प्रकार जोड़ दिया है, तो साथ में क्या चल रहा है, वह विभिन्न प्रकार की किताबें नहीं पढ़ रहा है। राम अब फुटबॉल नहीं खेल रहा है। पहले हम कह रहे थे कि वह अब नहीं खेल रहा है, अब हम इसमें क्या कह रहे हैं, राम अब फुटबॉल नहीं खेल रहा है। Ram is not playing football now. वह चाय नहीं पी रही है। She is not drinking coffee. वह पुस्तकालय नहीं जा रहा है। पहले तो हम सीधे कह सकते हैं वह स्कूल नहीं जा रहा है, he is not going to school. यहाँ पे हम पुस्तकालय ऐड कर दिया है, he is not going to library. We are not coming for shopping in this market. हम इस बाजार में खरीदारी के लिए नहीं आ रहे। तो अब हमने थोड़ा सा इसमें क्या ऐड कर दिया है, इस मार्केट में खरीदारी के लिए, वरना सिंपल सेंटेंस हो सकता है हम यहाँ नहीं आ रहे, we are not coming here, हमने मार्केट जोड़ दिया। We are not coming for shopping in this market. एक सिंपल सा स्ट्रक्चर होता है इसका present continuous का, बस आपको एक बार सेट अपने दिमाग में कर लेने हैं रूल्स, उसके बाद आप इजीली ये सब कर पाएंगे। इसमें कोई ज़्यादा आपको होच पोच होके ज़्यादा सेंटेंस स्ट्रक्चर का आपको इतना टेंशन नहीं होगी, बस समझिए एक बार माइंड में समझ लीजिए। मैं गा रहा हूँ, I am singing, हम खाना खा रहे हैं, वी आर ईटिंग फूड। बस आपको पता होना चाहिए खाना खाने को क्या कहेंगे, उसके साथ I N G लग जाएगा। सिंगुलर नाउन है, आपको पता है ही के साथ इज लगेगा, शी के साथ इज लगेगा। वी आर नॉट प्लेइंग, हम खेल नहीं रहे हैं। खेलना प्लेइंग, वी के लिए वी, हम के लिए वी लगेगा। बस आपको बेसिक पता होना चाहिए। इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव में आपको पता ही है क्वेश्चन वाचक जो हमारे होते हैं प्रश्नवाचक सेंटेंसेस, उनको बोलते हैं इंट्रोगेटिव। क्या मैं गाना गा रहा हूँ, तो उसमें पहले क्वेश्चन पूछ रहा है, तो हमारा जो वर्ब है हेल्पिंग वर्ब वो पहले आ जाएगा, हमारी helping verb am is are plus subject plus first form of verb, उसके साथ I N G लगी गई, हम कंटिन्यूस फॉलो कर रहे हैं, प्लस ऑब्जेक्ट। क्या मैं खाना खा रहा हूँ, is he is going to school, क्या वह सो रही है, क्या वह जा रहा है, ऐसे अलग-अलग स्ट्रक्चर आ जाते हैं। आगे मैं एग्जाम्पल से बताता हूँ आपको। क्या मैं स्कूल जा रहा हूँ, तो एम आ गया पहले, am I going to school. अगर ये होता मैं स्कूल जा रहा हूँ, I am going to school. क्या वह क्रिकेट खेल रहा है, is he playing cricket. He simple है, हमें पता है सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर सब्जेक्ट है हमारा, तो इज हमने पहले लगा दिया क्योंकि क्वेश्चन वाचक है, क्या वह क्रिकेट खेल रहा है। नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, क्या वह थिएटर में फिल्म देख रही है, is she watching a movie in theatre. Are they cooking food, क्या वे खाना बना रहे हैं। क्या कमल चाय ले रहा है, इज कमल टेकिंग टी।
ये छोटे छोटे स्ट्रक्चर आपको याद रखने हैं। अपने दिमाग में आपने जो क्वेश्चंस हमारे हैं उनको दिमाग में रख के क्या क्वेश्चंस प्रश्नवाचक हमारा स्ट्रक्चर है, क्या नेगेटिव है, क्या अफर्मेटिव है, उन सबको आपने दिमाग में रख के इनको फॉलो करना है रूल्स को। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियोस को, अपने कमेंट ज़रूर छोड़िएगा जो भी आपके दिमाग में आपके क्वेश्चन घूम रहे हैं, और शेयर करिएगा वीडियो को ज़रूर। और इस चीज़ का बेसिक आप सीख गए अगर present continuous का, आप लाइफ में बहुत सारे सेंटेंसेस बोल पाएंगे ईजीली। तो शुरू कीजिए यूज़ करना, इन सबको दिमाग में अपने बिठाना, ताकि हम लोग ये सीख सके और आगे बढ़ सके। ठीक है, present continuous को आज मैंने एक ही वीडियो में ख़त्म कर दिया है ताकि आप इस ईजी चीज़ को जल्दी सीख के अपनी लाइफ में यूज़ कर सके। तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.